वार्ट सब दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं आपका दोस्त ओंग्शू देल का दोस्त और आपका ओस्ट एंड फीड एक बार और एक निया वाला वीडियो लेके मैं आज आ चुका हूं लेकिन मुझे कहने में बहुत खेत है और महुत सर्मिंदिगी उठाना पर रहा है कि मैं अभीड शूट किया था एक्षिली मेरा गोप्रो में तो उसमें क्या हुआ था आप देख पार हो मैं इस पर घर रहा हूं एक्षिली तो आ में वलोगिНе कर रहा था था एक्षिली लेकिन अन्देंंग् क्या हूँ ना मेरा जो में घर पे आके देखा तो माइक का कीसी तरह até साउंड नहीं लिया तो मैं क्या करूंगा मैं इस वीडियो को तो मैं डिलिट नहीं कर सकता एक्षेली तो एक्सप्रियंस सेम ही है जो बाइक में चला था तो मैं इसको वाइस ओबर कर दे रहा हूं तो आप एंजय कीजिए मेरा राइनल फिन का हिमालयन का बीसिक्स वाला जो वर्शन है यह वाला मैं चला ला हूँ उसका यह एंजय कीजिए मैं इसको पूरी तरह से वाइस ओबर कर रहा हूं पहले थोड़ा म्यूजिक के साथ इसको एंजय कर लीजिए थोड़ा मेरा राइट मैं इस फिर इसको कॉंटिन्यू करूंगा तो दोस्तों वीडियो के पहले में ही मैं शाउट आट देना चाहता हूँ रॉयल एंफिल को और उसका जो शोरूम है कुलकाता में बेगबागन में अक्षिली नॉट इन बेगबागन अक्षिली कला मेंदिर जो है एरिया उसके ऑफुसित में जो रॉयल एंफिल का शोरूम है जहांपे मैं सब शूट करता हूँ उसको और मेरा दोस्त शोमोदित को जो मेरे को यह टेस्राइट आपको अगर लगता है तो आप डेस्रिप्शन बॉक्स में चेकर लिजएगा दोस्तों चलिए मैं इस रिव्यू को आगे बराता हूँ तो तो मैं क्या था एक्षिली उसमें बाइक क्यासा है एक्षिली आम प्लैनिंग फॉर एडिवी एक्षिली एडवेंचर तूरर उसको मैं धूनने के लिए उसको मैं थोड़ा अरण्डी करने के लिए पहला मेरा जो यह था ता रहनल फिली क था जो आप देख पा हो मैं अभी चला रहा हूँ और जिस इस आ एरिया और पार्क सुरीट एक्षिट एक्षिट आ क्योंकि हिक यहा से ही मुझे श्रेट जाना अच्छा है बहुत सारा जो चेंज़ेस रॉल इंफिल हमालान बिएस फूर में था उससे इसका चेंज़ेस जो हुआ है वेजिए वीडियो में आगे बताने वाला हूँ प्रक्ष प्रहला जो चेंज़ेस आप देख पारे हो इस वीडियों में वाइक को में जब चला रहा था तो है आपका हेड़ लाइट तेके आपको एक वाकरम वीडियो भी मिल जाएगा लेकिन आपको मैं दिखा देता हूँ एक डिजिटल हेडल आपको मिल रहा है और देख पार हो 40 के चला रहा हूँ देख़ा है इतना स्पीड में वाइबरेशन नहीं बहा हुँ इसमें मुझे कोई वाइबरेशन नहीं लगा एक बाटरी स्मूथ की तरह में चला रहा था सबसे अच्छा जो लगा अब देख पार हो मेरा जो हैंडल में पकर के रखा हूं हैंडल बार पोजिशन is very comfortable very nice मेरा जो height है वो 6 feet है लेकिन मेरा जो पूरा reach है बाइक का पूरा बहुत ही अच्छी तरह से हो रहा है और विंशील भी बहुत ही अच्छा लग रहा है देखिए मेरा गोप्रो में कितना सुंदर यह पूरा आ रहा है तो इस तरह से मैं क्या-क्या यह मैं सीधा में विल्ला प्लेनेटोरियम पढ़ता है बाय तरफ डाय तरफ आप देख पारे हो एसी मार्केट पढ़ता है कलकता में तो इसको मैं क्रॉस कर रहा हूं तो चेलिए फिट से थोरा म्यूजिक के साथ इसको इंज्योर कीजिए मैं फिट से मैं इसको बताने वाला हूँ टिक्निकल स्पेसिफिकेशन में जाने वाला हूँ क्या-क्या मुझे अच्छा लगा यह चला के तो दोस्तों देख पारे हो अब शीगनल तो चुट गया है तो मैं अभी जा रहा हूँ विक्टोरिया की तरफ विक्टोरिया के बाय तरफ से डाय तरफ से निकलूंगा और पूरा एजसी बोस फ्लाइवर को क्रॉस करके पूरा मैं इसको बाइक को फिर में शोरूम में ले मुझे कोई ऐसा नहीं लगा के बायक में कोई प्रॉबलम है उसमें कोई प्रेंशन हो रहा है चलाने में तो के बहुत ही स्मूध लग रहा था और यह ट्रेस्ट्राइब वाला जो बायक था जो रायन इन्फिंट का जो शोरूम में गया था इतना अच्छा में गया था दूसरा भाई का कंडिशन इतना अच्छा नहीं था ला जा च्ट्ट्राइब ई बानी प्रड़ झाल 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 दोस्तों अभी मैं हूँ आपका AGC Boss Flyover के सामने मैं अभी इसमें चलाई करने वाला हूँ तो इस इस फाइनल पार्ट एक्षियली जो जब मैं बाइक को थोड़ा रेफ करने के कोशिश करूँगा लेकिन आप देख पारे हो बहुत सरा उस टाइम में बहुत सरा ट्राफिक था एक्षियली फिर में कोशिश करूँगा 80 के करीब जाने के लिए सिटी रोड में 80 कलकाता में 80 में चलाना ठीक थाक है अगर यह मिलता था तो मैं 90 क्रॉस कर जाता लेकिन आप देख पार हो में 80 के करीब में चला गया हूँ एक्षियली ठीक है 70 के उपर गारी चल रहा था ल जो बंप्स था वो बंप्स को बहुत ही अच्छी तरह से ले रहा था हला कि मुझे इस प्लें रस्त में कोई अच्छा ने टाफ बंप्स नहीं मिला लेकिन वो बहुत अच्छा था था अब देख पार हो स्मूतली गारी कितना अच्छी तरह से हैंडल कर रहा है ठीक है और जो एक्सास्स नोट है उब यह अच्छा है मैं लास्ट में दे दूंगा जो मेरा और एक वीडियो बनाए था उसका उससे में इस वीडियो में डालने वाला हूं लास्ट में अब सून लेजिएगा लेकिन इस लाइका वेरी कॉमफोडेवल राइड टेस्ट फॉर मी दोस्तो जो गियर से वह भी बटरी स्मूज था ठीक है फाइफ स्पीड गियर बोक्स सेम ही है चेंज नहीं हुआ है यह तोड़ा मुझे डिसरपांडेट लगा है यह बिए सिक्स में निया वाला में मुझे मैं एकस्पेट कर रहा था इसमें सिस्पीड गियर बोक्स आ जाएगा लेक ठीक है जब राइट कर रहे हो तो हजर्ड लाइट अब यूज कर सकते हो तो यह एक अडिशनल है जो रिएस फोर में नहीं था ब्यस्तिक्स इंजिन प्रोड्यूसे सेम पावर ठीक है और टॉर्क भी सेम है तो क्या-क्या पावर टॉर्क है उमें वाकरोन वीडियो में ठीक है तो अभी आप देख पर हो फिर से में उसी तरफ जा रहा हूं से अलदा की तरफ उतर रहा हूं से अलदा की तरफ उतर के बाई तरफ लेके फिर से वह शोडूम में चला जाओंगा तो यही पूरा वीडियो था एक्षेली आपको काम चलाना पड़ेगा लेकिन कोई भी क्वेस्चेन को भी आपका क्वेरी रहेगा कैसा रॉयल इंफिन हिमालयान के लेके टेस्ट्राइब जो दिया मैंने तो आपको भी लग सकता है मुझे कुछ पूछना चाहिए मेरे से तो आप पूछ सकते है में ठीक है और मे अगर इन लोग का नमबर चाहिए आपको तो में आपको दे दो, अगर इन लोग का नमबर चाहिए आपको में दे दोंगा स्व эксп तो I am here I am I reached in law पास्दो तो छेल LIVE बाग को पार्क करते एं फिर कंटिनु करते है झाल झाल तो दोस्तों जैसे के आप देख पारे हो एकदम लास्ट में इसको पार कर दिया इसको यह पूरा हैंडल लोग कर दिया ठीक है अभी इसको थोड़ा रखके मैं पूरा इस वीडियो का जो इस बाइक का जो एक्सप्रियेंस था भी आपके साथ शेयर किया मुझे बहुत ही गारी है और everything is looking very fine and refined और सबसे अच्छा लगा इंजिन बहुत अच्छा लगा चला के और तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स वाला वीडियो में तब तक के लिए कैसा लगा मेरा ये वीडियो मुझे बताईए कॉमें शेक्शन में अभी तक मेरा चैनल आगा सब्सक्राइब ने की हो तो सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर दीजिए और फ्यूचर में इस तरह का इन्फरमेटिव वीडियो रिव्यूज और बहुत सारा मोटो व्लॉग में आप लोग ने देखे आने वाला हूँ आपकी दोस्त दोस्त और आपका होस्त अजी की तरफ से एजी फ्रीम आउट लव यू वोल बबाई टेक केर अट लास्ट में आप इंजिन का जो नोट है मैं आपको बोला था वो थोरा सुन लेजिए एंज़ोई कर लीजिए थैंक्यो वेरी मुछ आपकी वेरी में नही थाईडा में लेगिए कर लाए कर बदंबस्त कर लाए लाए कि अखस्त येगा हूने के लाएगा सुन फट़ी वाएए लाएँ गल पाली दुछ कर दो कर दो झाल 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 झाल